बिग बॉस सिजन बारा में होने वाले कंटेंस्टेंट के बीच बहस और तकरार नहीं लोगों का ध्यान खुबा करशित किया। हलनकि इसके बावजूद भी शो टी आरपी चार्ट पर अच्छा परफॉर्म नहीं कर सका। शो में बीते वीकेंड का वार एपिसोड में नॉमिनेटर कंटेंस्टेंट जसल मतारू, मेगा धारे, दिपिका ककड, डोमेल चौदी और दीपक ठाकुर में से किसी को भी वेगर नहीं किया गया था। एक सब्ता बीतने के बाद अब लोग इस बात को जानना चाते हैं कि इस वीक सलमान खान किस कंटेंस्टेंट को शो से बाहर करेंगे। हलंकि इन सब के बीच अफ़ा है कि इस सबता की वीकेंड का वार एपिसोड में एक नहीं बलकि दो कंटेंस्टेंट को घर से एविक्ट किया जाएगा शोशल मीडिया पर चर्चा तेजी से है कि बिगब सेजन बारा का जसलीन मतारू और मेका धाड़ी का सफर आज रात खत्म हुचाएगा इस बात का एलान खुद शो के होस्ट सलमान खान करेंगे दखबरी नाम केक ट्विटर के अनुसार इस बात जसलीन और मेका को शोव से बाहर किया गया है बतादी कि जसलीन मतारू ने बचन समराट अनुमचलूटा के संग बिग बस शोव में एंट्री मारी थी शोव में दोनों के रिष्टे की खूप चर्चा हुई थी हलांकि शोव से बाहर आने के बाद अनुमचलूटा ने जसलीन के संग रिष्टा होने की बात को इंकार कर दिया था वहीं मेगा धाड़ी की बात करीतु कसौर्टी जिंदगी की एक्ट्रस बिग बस मराठी की विनर रह चुकी है मेगा ने बिग बस सेजन 12 में वाइल कार्ड के तौर पर एंट्री मारी थी शोव में दीपक पर थूकने और जूते मारने को लेकर मेगा विवादों में रह चुकी है